हाई फ्रेंड्स आज मैं एक कप सायरप का रिव्यू करने जा रहा हूँ कोफरेस्ट एलस सायरप ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्द होता है सेंच्योर फार्मसोटिकल्स प्राइवेट लिमिटेट के दौरे इसका प्रोडक्शन किया जाता है कीमत के अगर बात करें तो 100 ml के एक बॉटल मार्केट में 131 रुपीज की उपलब्द होती है अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएं और आप मेरे कोई भी वीडियो को मिस ना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तिमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपिरियंसे सें कमेंट सेक्षन पर लिखकर मुझे जरूर बताएं आए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इस प्रोड़क्ट के कमपोजीशन के बारे में तो फ्रेंड्स पर 5 ml में एम्रोक्सॉल 30 मिली ग्राम सालबुटमोल 1 मिली ग्राम और गोईफेंसिन 50 मिली ग्राम के मातरा में इस सायरप में उपलब्ध होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस प्रोड़क्ट के कुछ बैकलपिक ब्रांड्स के बारे में तो फ्रेंड्स सॉल्बिन एलेस सायरप जिसे इपका लिबरेटरीज लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है जेरुटस एकसपी सायरप जिसे अरिश्टो फार्मसेटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है एस्टालीन एक्स एफ सिरप जिसे सिपला लिमिटेट के दोरा बनाया जाता है इंडिकोफ एलेस सायरप जिसे एलकेम लिबरिट्रीज लिमिटेट के दोरा बनाया जाता है और चेरीकॉफ एलेस सायरप जिसे सन फार्मसोटिकल्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड के दोरा बनाया जाता है फ्रेंड्स मार्केट में मिलने वाले सेम कमपोजिशन के साथ उपलब दे कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स हैं जो आप इस प्रोड़क्ट के ना मिलने के सिके में पर्चिस कर सकते हैं आपको एफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का दो साल्ट या मॉलिकूल होता है वैस सेम होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस प्रोडक्ट के कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में तो फ्रेंड्स इस साइरप का इस्तिमाल बलगम वाली खांसी से रहत पहुचाने में किया जाता है यह गाड़े बलगम को पतला करने में मदद करता है जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है और इससे सांस लेना भी आसान हो जाता है इस सायरप के लेने से एलरजिक लक्षण जैसे आँखों से पानी का आना छींगा आना नाक बहना और गले में जलन होना इन लक्षण में भी आपको रहात मिलती है बिमारी के लक्षणों से आराम के लिए दबा के साथ साथ पर्यापत मातरा में आपको गुन-गुना पानी भी पीना चाहिए और गर्म नमकीन पानी के साथ गरारी करना चाहिए अब देखते हैं फ्रेंड्स इस प्रोडक्ट के साइड इफेक्ट के बारे में ले कब से मापना चाहिए और उसके पस्चाद इसे पीना चाहिए इस्तमाल करने से पहले आपको बोटल को अच्छी तरह से हिलाना चाहिए आप सिरप को भूखे पेट या भोजन के पस्चाद भी ले सकते हैं परन्तु मेडिसिन को एक निश्चित समय पर लें कुछ safety features की बात करें फ्रेंड्स अगर तो medicine जिस समय आप ले रहे हैं उस समय आपको alcohol का सेवर नहीं करना चाहिए गर्भवस्था और इस्तन पान की period से अगर आप गुजर रहे हैं तो डाक्टर से परमर्स अबस्य करें किड्नी रोग और लीवर रोग से जुड़ी समस्याओं का सामना अगर आप कर रहे हैं तो डोज एड़स्टमेंट की जरूरत पड़ती है अता है आपको अनिवारे रूप से डाक्टर से परमर्स करना चाहिए तो फ्रेंड्स यह थे छोटा से रिविव मेडिसिन के उपर मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आते है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें